Hello friends, you are most welcome jayanshi designer boutique. Friends कैसे हो आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम सीखेंगे रेडीमेड फ्रॉक की fitting कैसे करते हैं या readymade kurti, कोई भी कुर्ती हो उसकी fitting हम कैसे करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा रेडीमेड फ्रॉक है और ये फुल साइज है। तो देखिए साइड में इसके ये डिज़ाइन भी है डोरी का। तो इसकी fitting हमने कैसे करनी है, कभी आप सोचो कि ऐसे ही निशान लगाए और हमने fitting कर दी, ऐसे नहीं होता है। तो फ्रेंड्स इसकी fitting के लिए हमने इसकी स्लीव दोनों उतारनी पड़ेंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने इसकी स्लीव दोनों उतार दी है। उसके बाद हम इसकी मार्किंग करेंगे। कैसे करेंगे तो चलिए आपको दिखाती हूँ। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी मैं इसी तरह की वीडियो डालूँ तो आप उसको देख सको। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मुझे सपोर्ट करें। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि कैसे हम readymade kurti की fitting करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने दोनों स्लीव उतार ली है अपनी कुर्ती की। उसके बाद इसको हम ऐसे उल्टा करेंगे, हमने इसको फोल्ड करना है इस तरह से। इस तरह से हमने इसको फोल्ड किया। किसी भी साइज की readymade kurti हो या फ्रॉक वाली हो या सीधी हो, सभी कुर्तियों की fitting हम इसी तरह करते हैं। पहले हमने दोनों स्लीवों को हटाना है, उसके बाद हम मार्किंग करेंगे। पूरी fitting की हमने मार्किंग करनी होगी, तीरे से लेके कमर तक की। हम ये फ्रॉक वाली कुर्ती है तो हम इसमें सिर्फ कमर तक की मार्किंग करेंगे। अगर हमारी readymade kurti सिंपल कुर्ती है फुल साइज की, तो उसकी पूरी मार्किंग होगी ऊपर से लेके नीचे तक की, तभी हम उसको सही सेट कर पाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, लेंथ का तो हमने कोई डाउट नहीं है, लेंथ हमारी प्रॉपर है जितनी भी हमें लेनी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, हमने तीरा नापना है यहाँ से, जिसका जितना भी तीरा होगा हमने तीरा चेक करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, तीरा हमने नापना है, यहाँ से हम तीरा लेंगे। तो छः इंच का तीरा लिया मैंने, छः इंच इनका तीरा लिया है। तो मुड्डा हमने साढ़े छः इंच का लेना है, यानी जितना भी तीरा होता है उससे हाफ इंच एक्स्ट्रा हम मुड्डा लेते हैं। तो साढ़े छः इंच का हमने मुड्डा लेना है। यहाँ से इस लाइन को हमने इस तरह मिलाना है, यहाँ से इस तरह से।
इस तरह से हमने मिलाना है। उसके बाद हमने एक इंच की यहाँ पे गोलाई देनी है राउंड शेप इस तरह से। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमने फिटिंग नापनी है, जैसे कि हम नॉर्मल suit में नापते हैं। यहाँ से हमने फिटिंग नापनी है, जिसकी जितनी भी फिटिंग हो। उसके बाद नीचे से हमने कमर नापनी है। कमर का आपको पता है कि ये हमारा ज्वाइंट है, यहाँ से हमने कमर नापनी है। जितनी भी जिसकी कमर हो वो मार्किंग करनी है हमें यहाँ से। उसके बाद इस तरह से हम फिटिंग का निशान लगाएंगे कमर तक और यहाँ से हम इसको ऐसे तिरछा यहाँ पे मिला देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे मुंडे पे से। यहाँ से हमने कटिंग नहीं करनी है, सिर्फ हमने फिटिंग लगानी है दोनों साइड। यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे इस तरह से। उसके बाद हमने तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से हमने कटिंग की है। उसके बाद इसको हम ऐसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हमने फ्रंट वाले हिस्से की भी छटाई करनी है, जैसे कि हम suit में करते हैं उसी तरह से हमने हाफ हाफ इंच अंदर की तरफ फ्रंट वाले हिस्से की छटाई करनी है दोनों साइडों की। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने छटाई की दोनों साइडों की इस तरह से। तो कुर्ती के निशान हमारे हो गए हैं। उसके बाद हमने स्लीव का देखना है कि हमारी स्लीव की कटिंग प्रॉपर हुई है या उसमें भी कोई दिक्कत है। तो देखिए फ्रेंड्स, स्लीव की कटिंग तो हमारी हो चुकी है, लेकिन इन स्लीवों में छटाई नहीं हुई है। तो हमने दोनों स्लीवों की फ्रंट हिस्से की छटाई करनी है। उसके बाद हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। उसके बाद देखिए आप, हमारी कुर्ती की फिटिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो फ्रेंड्स, स्लीव अटैच करने के बाद इसका फाइनल लुक आप देखना कि कितनी अच्छी हमारी कुर्ती की फिटिंग आए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की वीडियो आपको मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर किसी भी तरह का आपका डाउट रह गया है या आपको कुछ लगता है कि मैंने कुछ मिस्टेक की है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। Thank you.